जब कभी हम किसी भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट की बात करें, चाहे माइक्रोवेव हो, वॉशिंग मशीन हो, एलईडी टीवी हो या फिर एयर कंडीशनर हो, तो सैमसंग और एलजी के प्रोडक्ट्स हमें हर जगह देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों एलजी और सैमसंग अपने प्रोडक्ट में काफ़ी सारी आर एन डी करते हैं, जिससे कि उनका प्रोडक्ट और भी बेहतर आपको देखने को मिले। ऐसे में दोस्तों अगर इस समर सीजन में अगर आप अपने लिए एक एयर कंडीशनर लेना चाह रहे हैं और कंफ्यूज है एलजी और सैमसंग के एयर कंडीशनर के बीच में, तो दोस्तों ये वीडियो आपकी सारी कंफ्यूजन दूर कर देगा, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको एलजी और सैमसंग के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner 2023 model के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे और वीडियो के अंत में हम आपको ये भी बताएंगे कि दोस्तों इन एयर कंडीशनर के आपको क्या प्रॉज और क्या कॉज देखने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियोस आपको हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। एक बेस्ट एयर कंडीशनर लेने से पहले अगर आप कंफ्यूज है कि आखिर आपको अपने रूम साइज के हिसाब से कितने टन का एसी लेना चाहिए, जिससे कि वन टन, 1.5 टन या फिर टू टन एयर कंडीशनर ले तो कौन सा लें, इन्वर्टर लें या फिर नॉन इन्वर्टर लें, एयर कंडीशनर 3 स्टार रेटिंग का लेना चाहिए या फिर 5 स्टार रेटिंग का लेना चाहिए। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर हमने आपके लिए एक डिटेल में वीडियो बना हुआ है, जो कि एक AC Buying Guide Video है, आपको वो वीडियो जरूर देखना चाहिए। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने लिए एक बेस्ट एयर कंडीशनर का चुनाव बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। अब हम सैमसंग और एलजी के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner के बीच में डिटेल कंपैरिजन को शुरू करते हैं। बात करें दोस्तों इन दोनों ही एयर कंडीशनर के कॉमन सिमिलर फीचर्स की, तो दोस्तों दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर आपको आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट गैस देखने को मिलेगी, जो कि ग्रीन गैस है और कूलिंग के मामले में काफी एफिशिएंट है। वही दोस्तों कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स के अंदर आपको 100% कॉपर का यूज किया हुआ देखने को मिलेगा, वो भी कोटिंग प्रोडक्शन के साथ में। सैमसंग में आपको ड्यूराफिन कोटिंग प्रोडक्शन देखने को मिलता है, वहीं पर एलजी में आपको ब्लैक कलर का कोटिंग प्रोडक्शन देखने को मिलेगा। वहीं बात करें दोस्तों इनके कंप्रेसर की, तो दोस्तों आपको सैमसंग के एयर कंडीशनर में डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर मिलेगा और एलजी के एयर कंडीशनर में आपको डुअल इन्वर्टर कंप्रेसर मिलेगा। और दोस्तों दोनों ही ब्रांड क्लेम करते हैं कि 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर में भी आपको इन एयर कंडीशनर से बहुत अच्छी कूलिंग देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों इंडिया में प्रैक्टिकली बात करें तो 52 डिग्री तक टेम्परेचर जाता ही नहीं है। हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने पर कुछ कुछ सिटी में 48 डिग्री, 49 डिग्री तक टेम्परेचर चला जाता है। तो ऐसे में हम उम्मीद कर सकते हैं कि इन दोनों ही एयर कंडीशनर से आपको एक्सट्रीम टेम्परेचर में भी बहुत अच्छी कूलिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों आपको कन्वर्टेबल कूलिंग मोड्स का फीचर दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर देखने को मिल जाता है। सैमसंग में आपको 5 स्टेप कन्वर्टेबल कूलिंग मोड्स का फीचर मिलता है, जिसमें 100% कैपेसिटी के अलावा एयर कंडीशनर को आप 120% कैपेसिटी में यूज कर सकते हैं और कम कैपेसिटी यानी कि 40%, 60% और 80% कैपेसिटी में भी यूज कर सकता है। वहीं पर दोस्तों आपको LG के एयर कंडीशनर में six in one convertible cooling modes मिलता है, जिसमें 100% कैपेसिटी के अलावा एयर कंडीशनर को आप 40%, 60%, 80% कैपेसिटी में यूज कर सकते हैं और 110% कैपेसिटी का विराट मोड का फीचर भी मिलता है, जिस जिससे कि आप इस एयर कंडीशनर से ज़्यादा कूलिंग ले सकते हैं। दोनों ही मॉडल के अंदर दोस्तों आपको एआई कन्वर्टेबल मोड का फीचर मिलता है, जो कि एक तरह का ऑटो मोड है और रूम टेम्परेचर को सेंस करते हुए कूलिंग को मैनेज करता है। दोनों ही मॉडल के अंदर दोस्तों जो इंडोर यूनिट है वहां से जो एयर डिलीवरी होगी वो फोर वे एयर स्विंग के थ्रू होगी, यानी कि left and right and up and down, जिससे कि दोस्तों आपके जो रूम के अंदर एयर का सर्कुलेशन होगा वो कोने कोने में होगा और आपका जो रूम है वो जल्दी से ठंडा होगा। वहीं पर दोस्तों इंडोर यूनिट को कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर आपको ऑटो क्लीन का फीचर भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही एयर कंडीशनर आपको वाईफाई स्मार्ट एयर कंडीशनर देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको Google Alexa, Google Assistant, voice control का सपोर्ट मिलता है, यानी कि वॉइस कमांड के थ्रू आप इन दोनों ही एयर कंडीशनर को ऑपरेट कर सकते हैं। दोस्तों सैमसंग में इसके लिए आपको सैमसंग की स्मार्ट थिंग्स ऐप को इंस्टॉल करना होता है, वहीं पर LG में आपको LG की थिंक्यू ऐप को इंस्टॉल करना होता है। उसके बाद दोस्तों पूरा कंट्रोल आप इन एयर कंडीशनर का अपने मोबाइल पर ले सकते हैं। वहीं पर बात करें स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन की, तो दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर आपको ये सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सैमसंग में आपको वोल्टेज रेंज कितनी मिल रही है इसकी इन्फॉर्मेशन क्लियर नहीं है, लेकिन आपको LG में 120 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट तक की एक वाइड वोल्टेज रेंज देखने को मिलती है। इसका मतलब ये है कि दोस्तों अगर आपके एरिया में इसी बीच में पावर अप एंड डाउन होता है तो फिर आपको अलग से स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों पावर कितना अप हो रहा है या कितना डाउन हो रहा है इसका आपको कोई अंदाजा नहीं है, तो आपको ऐसे में एक अच्छी कंपनी का स्टेबलाइजर अपने एयर कंडीशनर के साथ लगाना ही चाहिए, क्योंकि इंडिविजुअल स्टेबलाइजर के अंदर काफी सारे ऐसे सेफ्टी फीचर्स होते हैं जो कि पावर फ्लक्चुएशन से आपके एसी को प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों सिमिलर फीचर्स के बाद अब हम बात करेंगे इन दोनों ही एयर कंडीशनर में मिलने वाले डिफरेंट फीचर्स के बारे में। डिफरेंट फीचर्स में बात करेंगे सबसे पहले इन दोनों ही एयर कंडीशनर की कूलिंग कैपेसिटी की। तो दोस्तों सैमसंग की एयर कंडीशनर में आपको पाँच हज़ार वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है, हंड्रेड परसेंट जिस हिसाब से ये एयर कंडीशनर आपको one point four two ton का देखने को मिलेगा। और LG के एयर कंडीशनर में आपको हंड्रेड परसेंट कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी छियालीस सौ वाट, और इस हिसाब से ये एयर कंडीशनर आपको one point three one ton का देखने को मिलेगा। दोस्तों दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर आपको मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी भी मिलती है, जिसमें सैमसंग में आपको छाछठ सौ वाट की मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और LG के एयर कंडीशनर में आपको चौपन सौ वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी। और दोस्तों वहीं रूम एरिया की साइज की बात करें कि किस साइज के लिए दोनों एयर कंडीशनर बेस्ट रहेंगे, तो दोस्तों सैमसंग का एयर कंडीशनर का जो कवरेज एरिया है वो अप टू 180 स्क्वायर फुट तक प्रॉपर एयर सील्ड रूम के लिए है। वहीं पर दोस्तों LG का एयर कंडीशनर 160 स्क्वायर फुट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। वहीं बात करें दोस्तों इन, इनकी इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट की साइज की, तो दोस्तों सैमसंग में आपको 11.4 केजी का इंडोर यूनिट मिलेगा और 37 केजी का आपको आउटडोर यूनिट मिलेगा। वहीं पर LG के एयर कंडीशनर में आपको 11 केजी का जो है वो इंडोर यूनिट मिल जाता है और 30 केजी का आपको आउटडोर यूनिट मिलता है। वहीं पर बात करें दोस्तों नॉइज लेवल की, तो आपको जो है सैमसंग के एयर कंडीशनर में 46 डेसिबल का नॉइज लेवल देखने को मिलता है और LG के एयर कंडीशनर में आपको 31 डेसिबल का नॉइज लेवल देखने को मिलता है, यानी कि सुपर साइलेंट ऑपरेशन आपको LG के एयर कंडीशनर में देखने को मिलेगा। और दोस्तों वैसे भी LG के जो एयर कंडीशनर होता है वो लो नॉइस ऑपरेशन के लिए जाने जाते हैं। ऐसे रेटिंग की बात करें तो दोस्तों सैमसंग के एयर कंडीशनर में आपको 5.16 के ऐसे रेटिंग देखने को मिल जाएगी और भी स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये एयर कंडीशनर सालाना सात सौ उनपचास यूनिट कंज्यूम करेगा। LG के एयर कंडीशनर में आपको 5.20 की ऐसी रेटिंग मिलेगी और बी स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये एयर कंडीशनर छह सौ पचासी यूनिट कंज्यूम करेगा। अब हम बात करेंगे इन दोनों ही एयर कंडीशनर में मिलने वाले कुछ अदर फीचर्स के बारे में। बात करें सैमसंग के एयर कंडीशनर के अदर फीचर्स के, तो दोस्तों इस एयर कंडीशनर के अंदर आपको विंड फ्री टेक्नोलॉजी का फीचर देखने को मिलता है, यानी कि इंडोर यूनिट के अंदर आपको 23,000 माइक्रो होल्स मिलेंगे। और दोस्तों जब कभी भी विंड फ्री टेक्नोलॉजी पर ये एयर कंडीशनर काम करेगा तो दोस्तों एयर की जो डिलीवरी होगी वो इन माइक्रो होल्स से होगी, जिससे कि दोस्तों एयर कंडीशनर उस ड्यूरेशन में नॉइज जो है वो काफी कम करेगा और आपको एक अच्छी कंफर्ट कूलिंग इस एयर कंडीशनर से देखने को मिलेगी। दोस्तों इस एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट के अंदर आपको जो फ्लैप कवर मिल रहा है उसका जो माउथ है वो काफी बड़ा देखने को मिल रहा है, इसके कारण आपको कूलिंग जो है वो बहुत ही फास्ट और शानदार देखने को मिलेगी इस मॉडल से। एयर फिल्ट्रेशन की बात करें तो सैमसंग के इस एयर कंडीशनर में आपको फोर इन वन के एयर फिल्टर मिलता है, जिसके अंदर आपको anti allergy, bacteria, PM two point five reduction और एंटी वायरस से 99% तक यहाँ पर आपको सिक्योरिटी मिलती है। वहीं पर आपको एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी इस मॉडल के अंदर देखने को मिल जाता है। कुल मिला के बात करें तो दोस्तों इस एयर कंडीशनर से आपको बहुत ही बढ़िया हेल्दी और फ्रेश एयर देखने को मिलेगी। दोस्तों जो आपको एयर फिल्टर मिल रहा है वो हवा से वायरस बैक्टीरिया को प्रॉपर तरीके से इनएक्टिव करेंगे और आपको बहुत अच्छी साफ हवा यहाँ पर देखने को मिल जाती है। LG के एयर कंडीशनर के अदर डिफरेंट फीचर्स की बात करें तो इस मॉडल के अंदर आपको स्मार्ट डायग्नोसिस सिस्टम का फीचर मिलेगा, यानी कि अगर आपकी एयर कंडीशनर में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप LG के कस्टमर केयर पे कॉल करके अपनी प्रॉब्लम को वहां से प्रॉपर ट्रबल शूटिंग करा सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को वहां से फिक्स करा सकते हैं। इस मॉडल के अंदर आपको लो गैस डिटेक्शन का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। सपोज दोस्तों एसी में गैस लीकेज रिलेटेड या गैस रिलेटेड कोई भी इशू है तो सी एच थर्टी एट का एरर जो है वो एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट पर विजिबल होगा। वहीं पर दोस्तों एयर फिल्ट्रेशन में आपको एंटी फिल्टर और एंटी वायरस प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, यानी कि दोस्तों वो जितने भी वायरस या बैक्टीरिया हैं वो ये फिल्टर प्रॉपर तरीके से क्लीन करेंगे और आपको LG के इस एयर कंडीशनर से हेल्दी और फ्रेश एयर देखने को मिलेगी। वारंटी की बात करें तो सैमसंग के एयर कंडीशनर पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी, एक साल की पीसीबी पर वारंटी मिलेगी और 10 साल की कंप्रेसर पर वारंटी मिलेगी, वो भी one time gas refilling charging के साथ में। और LG के एयर कंडीशनर में आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलती है, 5 साल की पीसीबी पर और 10 साल की कंप्रेसर पर, वो भी गैस चार्जिंग के साथ में। प्राइस की बात करें तो दोस्तों सैमसंग के एयर कंडीशनर की फिलहाल करंट प्राइस है अड़तालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये और LG का एयर कंडीशनर फिलहाल आप परचेस कर पाएंगे सैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में। दोनों ही एयर कंडीशनर के बीच में आपको एक हज़ार रुपये तक का यहाँ पर डिफरेंस अमाउंट में देखने को मिलेगा। दोस्तों बहुत ही मेहनत और रिसर्च करके आपके लिए एक वीडियो प्रिपेयर करता है ताकि आपको मदद हो एक बेस्ट प्रोडक्ट को अपने लिए चूज करने में।
इसलिए दोस्तों अगर आप अपने लिए कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन परचेस करने के लिए प्लान कर रहे हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें, क्योंकि आपके प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से परचेस करेंगे तो दोस्तों हमारे चैनल की काफ़ी फाइनेंशियली हेल्प हो जाएगी। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। अब बात करते हैं इन दोनों ही एयर कंडीशनर के प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में। बात करें सैमसंग के एयर कंडीशनर के प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं प्रॉस की। तो दोस्तों सैमसंग के एयर कंडीशनर में आपको कंपेयर टू LG के एयर कंडीशनर के मुकाबले कूलिंग कैपेसिटी काफी बढ़िया देखने को मिल रही है। इसका कवरेज एरिया भी दोस्तों जो है वो LG के एयर कंडीशनर के मुकाबले आपको बेहतर देखने को मिलता है। इंडोर यूनिट की साइज आपको बेहतर देखने को मिल रही है, आउटडोर यूनिट की साइज बेहतर देखने को मिल रही है। काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो कि LG के एयर कंडीशनर में नहीं है, जो कि आपको सैमसंग के इस एयर कंडीशनर में देखने को मिलती है। तो दोस्तों काफी सारी अच्छी चीजें हैं, लेकिन कुछ कमी भी है। कमी की बात करें तो दोस्तों आपको पाँच साल की पीसीबी पर वारंटी सैमसंग के एयर कंडीशनर में नहीं देखने को मिलती है। हो सकता है कि दोस्तों जिस किसी प्लेटफॉर्म पे आप चेक कर रहे हो जहां पर पाँच साल की कॉम्प्रेसिव वारंटी आपको देखने को मिले, तो दोस्तों वो सैमसंग की ओर से लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर रहता है, जो कि कुछ समय के लिए चला जाता है, जहां पर आपको कुछ कुछ मॉडल्स के ऊपर पाँच साल की कॉम्प्रेसिव वारंटी देखने को मिलती है। और ये इन्फॉर्मेशन हमने सैमसंग के चैट सपोर्ट से कंफर्म की है, जिसका स्क्रीनशॉट अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों वारंटी आपको जो है वो कंपेयर टू LG के एयर कंडीशनर के मुकाबले थोड़ी सी कम देखने को मिलेगी सैमसंग के एयर कंडीशनर में। वहीं पर दोस्तों नॉइज लेवल भी जो है वो आपको 46 डेसिबल का देखने को मिल जाता है। जब विंडो फ्री टेक्नोलॉजी आप यूज करेंगे तब आपको नॉइज लेवल इस मॉडल में कम देखने को मिलेगा, लेकिन नॉर्मल मोड पे जब कभी ये एयर कंडीशनर चलेगा तो कंपेयर टू LG के एयर कंडीशनर के मुकाबले आपको नॉइज लेवल इस मॉडल में थोड़ा सा हाई देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं LG के एयर कंडीशनर के प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में। दोस्तों प्रॉस की बात करें तो LG का एयर कंडीशनर आपको बहुत ही बढ़िया आफ्टर सेल सर्विसेज प्रोवाइड करता है, क्योंकि दोस्तों LG के अपने खुद के सर्विस सेंटर हैं जो कि आपको बहुत अच्छी आफ्टर सेल सर्विसेज प्रोवाइड करता है। वहीं पर दोस्तों इस मॉडल के अंदर जो है वो आपको आईसीएल वैल्यू भी काफ़ी बेहतर देखने को मिलेगी और ये एयर कंडीशनर जो है वो पावर भी सेविंग आपको प्रोवाइड करता है एक अच्छी कूलिंग के साथ में। एक अच्छा एयर फिल्ट्रेशन आपको इस मॉडल के अंदर देखने को मिल जाता है। Six in one convertible cooling modes आपको इस मॉडल के अंदर देखने को मिलता है। काफी सारी खूबियां है इस एयर कंडीशनर के अंदर जो कि इन्वर्टर एयर कंडीशनर के अंदर होना ही चाहिए। वहीं बात करें कमी की तो दोस्तों कमी यह है कि इसकी जो कूलिंग कैपेसिटी है वो सैमसंग के एयर कंडीशनर के मुकाबले आपको कम देखने को मिलेगी, यानी कि कवरेज एरिया जो है वो अप टू 160 स्क्वायर फीट तक ही ये एयर कंडीशनर कवर कर पाएगा। अगर आपका रूम छोटा है तो फिर कोई बात ही नहीं है, अदरवाइज अगर आपका रूम बड़ा है तो इस मामले में थोड़े से डिसअपॉइंटमेंट LG की इस एयर कंडीशनर से हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट डिटेल सैमसंग और LG के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner 2023 models के बारे में, जहां हमने इन दोनों ही एयर कंडीशनर के प्रॉज एंड कॉन्स भी आपको बताए हैं, जिससे कि आपको हेल्प होगी इन दोनों ही एयर कंडीशनर में से एक बेस्ट एयर कंडीशनर को अपने लिए चूज करने में। दोस्तों इन दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर आपको विदाउट वाईफाई के 1.5 ton 5 star inverter air conditioner के मॉडल्स भी देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको 1.5 टन 3 स्टार या दूसरी जो कैटेगरी के मॉडल्स हैं वो सारे मॉडल्स भी देखने को मिल जाएंगे। और सैमसंग के एयर कंडीशनर में आपको विंड फ्री टेक्नोलॉजी और विदाउट विंड फ्री टेक्नोलॉजी दोनों ही टाइप के मॉडल्स देखने को मिल जाएंगे।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा डिटेल वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक जरूर कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।